लताजी हमारे बीच में नहीं रही पुर्य देश के लिए और विशेश कर संगीत में जिनकी रूची है और संगीत के ख्षेत्र के लिए ये अपून यक्षती है लताजी का जीवन बचपन से ही संगीत को समर्पित रहा सूर साधना में अंतिम सास तक वो अपना युगदान करती रही और साथ दिसक तक भारतिय संगीत को भारतिय सास्त्रिय संगीत को भारतिय फिल्मों के संगीत को वो सजाती रही समारती रही गाना चाहे कोई भी हो भक्ति गीत हो चाहे सास्त्रिय संगीत हो या चाहे फिल्मी गाने हो रता जी ने सभी प्रकार के गानों से उनके चाहने वालों के मन को मुहा है रता जी की आवाज इस्वर की देन थी जैसे कोई बच्चे की मुश्कान क्या कोई धर्म कोई महजब नहीं होता है उक्ते हुए सुर्य की रोस्ने का कोई महजब कोई धर्म नहीं होता है फूलों की खुसबुका कोई मजब कोई धर्म नहीं होता है इसमें इस्वर का आवास होता है इसी प्रकार से लता जी की आवाज का भी कोई मजब कोई धर्म कोई सिमाय नहीं थी वो पूरे विश्व को इस्वर की देन थी मेरे व्यक्तित जीवन में भी लदा जी से मेरे घणिष्टे रिष्टे रहे हैं कई बार मेरे जीवन के नाजुक से नाजुक पलों में मुझे उन्होंने डाडस बंधाने का भी काम किया है और हमेशा उन्होंने जब भी फौन किया तो फिल्म इंडस्ट्री के लिए किया या संघीत के लिए किया इतना समर्पिक जीवन आज हम सब के बीच में नहीं रहे है युगो तक लता जी की स्वर्स्वादना और लता जी की آवाज और लता जी का संघीत के प्रती लगाओ अनेक पिडियों तक सब को प्रेना देता रहेगा और आज जब लताजी नहीं रही है तब मेरे जैसे करोडों के चाहने वाले एक रिक्तता का अनुभव कर रहे हैं और यह जो सुन्यावकास हुआ है वो काफी लंबे समय तक भारतिय संगीत में उसकी शती पूर्ती होना मैं संभव देखता हूँ लता मंगेसकर ने अनेक भारतिय भासाओ के संगीत को भी अपने योगदान से मजबूत करा लोगप्रिय किया और मूल सास्त्रिय संगीत से बने गानों से उन्होंने नई पीड़ी को भी सास्त्रिय संगीत को जानने का और उसकी मधूर्ता को पहचानने का मुका दिया आज लता जी हमारे बीच में नहीं है हमेशा गीता में इस्वर में इन्ती स्रद्धा रही मैं इस्वर के स्रीचरणों में यही प्रात्ना करता हूँ कि लता जी की आर्त्मा को चीर सांती दे और उनके चाहने वाले को इस सद्मा सहन करने की सकती दे ओम सांती सांती सांती